हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये नोटिस है और कुछ जो साथी हैं उनका मेरे पास कॉल्स भी आ चुकी हैं, मैसेज भी आ चुके हैं कि सर मेरा नाम जो है फाइनल रिजल्ट जो आया था 19 तारीख को, उसमें मेरा रोल नंबर था लेकिन मुझे department अलॉट नहीं किया गया है। तो उनकी जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल जेन्युइन है। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, एक कैंडिडेट नहीं है, तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपके लिए वो नोटिस जो एच एस एस सी के सेक्रेटरी का है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिखता है, It is for the information of candidate that the Haryana Staff Selection Commission declared the result of 18,218 post of Group D advertised wide advertisement number 4 oblique 2018 dated 26/08/2018 on 19/1/2019। इस बात का मतलब है कि ये उन अभ्यर्थियों के लिए सूचना के लिए है कि जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है उसने 18,218 पोस्ट एडवर्टाइजमेंट नंबर चार दो हज़ार अठारह के तहत जो हुआ था 26/8/2018 को एडवर्टाइज, उसका रिजल्ट 19 जनवरी को घोषित किया था। लेकिन अगेंस्ट द अठारह हज़ार दो सौ अठारह post advertise and the result declare department है allotted to 16,246 candidates only and recommendation qua 1976 post. तो जो इतने जो कैंडिडेट थे उनके रिजल्ट्स, उनके department उनको अलॉट कर दिए गए हैं, लेकिन जो इतनी जो पोस्ट हैं उन्नीस सौ छिहत्तर पोस्ट हैं, जिसमें से ब्लैक स्मिथ की दो हैं, विसरा कटर की दो पोस्ट हैं, ब्लैक स्मिथ हेल्पर की साठ हैं, एनिमल अटेंडेंट की अठारह सौ पचासी पोस्ट हैं, लेबोरेटरी अटेंडेंट की सत्ताईस पोस्ट हैं, have not been made in view of interim orders passed by honourable high court in C W P number. ये जो कोर्ट केसेस हुए हैं इनके ऊपर वो किस लिए हुए थे? वो इसलिए हुए थे कि ये जो पोस्ट है इनके लिए कई डिपार्टमेंट्स में हायर क्वालिफिकेशन, मतलब कि टेंथ क्लास से भी हायर कुछ क्वालिफिकेशन, कोई डिप्लोमा, कोई सर्टिफिकेट उनके पास होनी चाहिए इन जो है पोस्ट को रिक्रूट होने के लिए इन पोस्ट के ऊपर। तो वो इसको लेकर जिन कैंडिडेट्स के पास वो डिप्लोमा था या वो सर्टिफिकेट था, मान लीजिए एनिमल अटेंडेंट के लिए कोई डिप्लोमा हमें चाहिए या ब्लैक स्मिथ हेल्पर के लिए हमें कोई आईटीआई का ट्रेड सर्टिफिकेट चाहिए, तो वो जिन कैंडिडेट्स के पास था उन्होंने ये केस किया है कि क्यों हमारा जो मौका था, जो केवल हमें जो मौका मिलना था वो सभी कैंडिडेट्स को क्यों दिया जा रहा है। तो ये जो था वो केस था और इसी के लिए जो ये पोस्ट है उनका रिजल्ट रोक लिया गया है। और कई साथी अब ये भी बोलेंगे कि कब तक इसका क्या होगा, तो मैं उनको बता दूं गवर्नमेंट बहुत ही जल्दी में है और इसका जो सुनवाई होनी है केस की, बहुत ज़्यादा जो चांसेस हैं वो गवर्नमेंट के फेवर में ही इसके रिजल्ट आने के चांसेस हैं केस का। और अगर नहीं भी आता है तो मैं आपको बता दूं एच एस एस सी जो है, ये जो कैंडिडेट जो सिलेक्ट हुए हैं फाइनल लिस्ट में, इनको या तो कोई और department अलॉट कर देगी या कोई और पोस्ट अलॉट कर देगी। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, जिन साथियों का रिजल्ट फाइनल लिस्ट में department एलोकेशन वाली लिस्ट में नहीं आया है उन साथियों तक, तमाम साथियों तक ये पहुँचाएँ, जिससे कि उनका भी जो कन्फ्यूजन है, जो उनकी मानसिक जो परेशानी से जो गुजर रहे हैं वो उनकी दूर हो सके। तो सभी साथियों तक ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दें।
और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ इंपॉर्टेंट एक मैसेज आपको देखने को मिलेगा, उसको आप जरूर पढ़ें। Thank you. और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपको ऐसी ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ विद प्रूफ आपको हर बार दिखाने की कोशिश करते हैं। और ये सेक्रेटरी का लेटर है, आप देख सकते हैं यहाँ पर आज का ही ये लेटर है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, अगर पसंद आया तो लाइक करें। Thank you.